Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, TVS motor company की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले गाइस कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को हम लोग कवर करेंगे। नंबर करोड़ में दिए गए हैं। इनकम की बात करें तो कंपनी का जो इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो अराउंड 9998.9 करोड़ का इनकम है और पिछले क्वार्टर में 10,125.8 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 8,098.5 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 9339 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9362.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में nine seventy six hundred seven crore का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है इनकम के अकॉर्डिंग, लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 650 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 750 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 486.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 411.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 509.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 335.6 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 8.15 रुपीज का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइज रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में क्वार्टर ऑन क्वार्टर की इनकम प्रॉफिट में डाउन है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 39,250.5 करोड़ का और 23 में 32,112 करोड़ का इनकम है। इनकम में तो इंक्रीज किया है, एक्सपेंसेस 36,504 करोड़ का और 23 में 30,133.3 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 2702.9 करोड़ का, 23 में 1936 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 1778.5 करोड़ का और 23 में 1309.5 करोड़ का, जो कि यहाँ पे प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। और ईपीएस 35.5 रुपीज का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट में डाउन है, बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। और कंपनी का जो इस बार का अगर देखें डेट इक्विटी रेशियो जो है 3.4 टाइम्स का है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एज it is में ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। ऑपरेटिंग मार्जिन 10.3% का, प्रॉफिट मार्जिन 4.1% का, दोनों क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। और अगर हम इसके स्टैंड ये सेगमेंट वाइज बात करें तो guys automotive vehicles and parts, automotive components, financial services, others, इन सभी को ऐड करके हुआ है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया, फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी इंक्रीज किया है। अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें तो इनकम है 8140 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 8318.94 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 6675 करोड़ का इनकम है। इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 7460 8.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 7543 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 6128.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 671.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 775 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 546.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year, quarter on quarter में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 485 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 593 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 410 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 10.22 रुपीज का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट एवरेज पेश किया क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। अगर हम इसके शेयर की बात करें 1996.6 रुपीज पे आज क्लोज किया है। कंपनी का शेयर 0.8% का प्रॉफिट दिया है। और अगर हम बात करें वन मंथ में सिक्स परसेंट का फॉल है, थ्री मंथ में वन पॉइंट एट परसेंट का फॉल है। तो गाइस कंपनी का शेयर जो है अभी डाउन में देखने को मिल रहा है। तो गाइस अगर आप इसके शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप एंट्री कर सकते हैं, एवरेज करना चाहते हैं तो आप एवरेज भी कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.